प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते में महिला की बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, तो जब भी ओवुलेशन होता है वो हमारे पीरियड के चौदहवें दिन पे होता है। अगर आपकी पेशेंट की पीरियड साइकिल डिफरेंट है, तीस दिन, बत्तीस दिन, पैंतीस दिन, चालीस दिन की, तो उसमें ओवुलेशन के डेज अलग हो सकते हैं। पर हम एक नॉर्मल पीरियड साइकिल के बारे में बात कर रहे हैं, जिन महिलाओं की अट्ठाईस डेज की पीरियड साइकिल रहती है उसके बारे में। अगर आपके पेशेंट की पीरियड साइकिल नॉर्मल है, अट्ठाईस दिन तीस दिन की है, तो इसके हिसाब से हमारा जो ओवुलेशन होगा वो चौदह दिन और सोलह दिन पे होगा। तो जब आप इस दरमियान कांटेक्ट में आते हैं, आपका एग और स्पर्म मिल जाता है, उसके बाद में फैलोपियन ट्यूब के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन होके एक जाइगोट बनता है जो कि नीचे आकर के यूट्रस में आके इम्प्लांट होता है। तो ये हमारा फर्स्ट वीक होता है। जब भी फर्स्ट वीक स्टार्ट होता है, हमारा बच्चा यूट्रस में आके चिपकता है फीटस, उस दौरान महिला को हल्का फुल्का पेट में दर्द होता है।